कि अधिये में देखने को बने बने देखने को अधिये में देखने को कि अधिये में देखने को अधिये में देखने को बनाने में और इस देख के संचालन के लिए जो सम्विधान का योगदान दिया गया है जिसको बनाने में मैं कह सकता हूँ कि he was one of the prime architects in the making of the constitution यह हमारे लिए एक बहुत गर्व की बात है कि उन जैसा नेता ने इस देख का मारदर्शन एक समय पे किया हमारे उस समय के ततकाली परधान मंत्री स्वरगय पंडेत नहरून है उनको अपनी पहली सरकार की जेंड सरकार की cabinet में बकायदा लोम मंत्री के रूप में कानून मंत्री के रूप में उनको दायتव दिया और उन्होंने सरकार का संचालन करने में अपना यूगदान दिया आज भी और आने वाली पुष्टों के लिए भी उनके दुआरा दिखाया हुआ रास्ता हम सब के लिए प्रेणादायक है उनके दिखाय हुए रास्ते पर हमको देश के सम्विदान को मजबूत करने की आवि कुछ भी नहीं है संविधान हर घ्षेत्र को हर जाती को हर धरम को हर इलाके को प्रदेश के और देश के हर कोने को समानता के साथ हैं कि आगे बढ़ने का सीख हमें देता है और इसी संविधान के माध्यम से आज देश की एक अलग पैचान पूरे विश्व के अंदर बनी है तो हमको यही संकल्प आज के दिन में लेना है कि हमें अपने लोकतांतरिक मूलियों को मजबूत करना है चाहे हमारा सरकार है चाहे हमारी legislature है चाहे हमारा judicial system है चाहे हमारे regulatory bodies है देश और प्रदेश के अंदर autonomous bodies है और साथ ही साथ जो हमारा पंचायती राज संस्तान हमारे देश के अंदर प्रदेश के अंदर है हमारे सिविक बॉडीज है उसमें महिलाओं की हमारे कमजोर वर्गों की S.E.S.T. की माइनौरिटी की और सब वर्गों की इकुल participation इन सब संस्ताओं के अंदर हो ताकि सब की आवाज के साथ सब के योगदान के साथ सब के समर्थन के साथ ये देश आगे बढ़ता रहें तरक्की करता रहें यही मैं आज के दिन कहना चाहता हूँ हमारी सरकार इन मुल्यों के उपर काम कर रही है हमारे माननय मुखे मंत्री जी और प्रदेश की सरकार इनी मुल्यों के साथ आगे बढ़ती रहेगी और हिमाचल प्रदेश के हर कोने का समानता के साथ चाहे जन्जातियक शेत्र है, चाहे कांगडा है, चाहे किनौर है, चाहे सिर्मौर है, समान विकास और सरवत्र हिमाचल प्रदेश के संपूर्ण विकास की धारना के साथ आगे बढ़ने के लिए हम वचनवद है जिस पे हम आगे बढ़ने के लिए निरंतर प्रियास करते रह Bureau Report, City Channel, Shimla